नमस्ते दोस्तों, मैं हूँ निर्मला और स्वागत है आपका मेरे kitchen में। और kitchen में आज मैं बनाने जा रही हूँ एक ऐसा नाश्ता जो झटपट बनकर तैयार हो जाता है और बहुत ज़्यादा हेल्दी है। इससे बच्चे बूढ़े कोई भी खा सकता है, किसी को भी नुकसान नहीं होता और इसको बनाना बहुत आसान है। और इसमें जो भी सामग्री हमने काम में ली है वो भी घर पे उपलब्ध होती है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। ये बनाने के लिए हमें सबसे ज़्यादा ज़रूरी चीज़ जो काम में ली है मैंने वो है सूजी। और सूजी जितनी ली है उतने ही नाप से मैंने बेसन ले लिया है और इसमें आधा चम्मच हल्दी का डाल दिया है और आधा चम्मच ही मैंने चिली फ्लेक्स डाला है, एक चम्मच मैंने नमक का डाल दिया है, दो चम्मच इसमें धनिया पाउडर डाला है और दो चम्मच ही मैंने कश्मीरी लाल मिर्च डाल दी है। इससे हमारे नाश्ते में अच्छा कलर आ जाएगा और क्योंकि ये तीखी नहीं होती है तो सबसे पहले हम इन मसालों को ही अच्छे से मिला लेते हैं सूजी और बेसन में। और इसमें कोई गांठें नहीं होनी चाहिए तो इस ये भी आराम से टूट जाएँगी तो अच्छे से मिला लेना है बिल्कुल। तो इससे हमारे सारे मसाले भी मिल जाएँगे और बेसन में जो गांठें होंगी वो भी फूट जाएँगी। और उसके बाद हम बाकी का सामान मिलाते हैं तो इसके लिए मैंने एक कटोरी दही लिया है। दही से हमारा नाश्ता और भी ज़्यादा टेस्टी हो जाएगा तो इसमें जितना दही लिया था उसी के हिसाब से मैंने पानी ले लिया है और इसे चम्मच से अच्छे से मिला लेंगे। मिलाते टाइम थोड़ा ध्यान रखना है कि इसमें लम्स ना हो तो इसे अच्छे से चम्मच से फेंट लेना है जिससे बिल्कुल भी गांठें नहीं रहेंगी। ये देखिए, बिल्कुल अच्छी तरीके से ये मिल गए हैं। अब इसमें बाकी की जो सब्ज़ियाँ हैं वो मिला लेते हैं। तो सब्जियों में आप जो चाहें इसमें सब्ज़ी मिला सकते हैं। मौसम के अनुसार जो भी सब्ज़ी उपलब्ध हो वो डाल लें। मैंने एक शिमला मिर्च ली है जिसे बारीक बारीक चॉप कर लिया है। एक ही टमाटर लिया है, उसे भी बारीक काट लिया है। और दो हरी मिर्च जिसे बारीक काट लिया है, दो ही मैंने प्याज लिए हैं, उन्हें भी बारीक काट लिया है और ये अच्छे से मिला लेंगे। और इसमें अगर आप और भी सब्ज़ी डालना चाहें तो वो भी डाल सकते हैं। तो मैंने इतनी चीज़ें इसमें डाली हैं। ये नाश्ता बहुत ज़्यादा हेल्दी बनकर तैयार होगा क्योंकि बेसन है, वो भी हेल्दी होता है और सूजी भी अच्छी होती है और जो भी सब्ज़ी हमने डाली है वो भी सेहत के लिए अच्छी होती है। तो हमने ऐसा कोई भी सामान नहीं डाला है जो नुकसान करेगा। तो रोज़ रोज़ जो एक ही तरह का नाश्ता खाते हैं ना तो इस तरीके से बनाकर खाइए, बहुत ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो मैंने सारी सब्ज़ियाँ अच्छे से इसमें मिला ली है। अब 10 मिनट के लिए इसे रेस्ट करने के लिए रख देते हैं, क्योंकि सूजी और बेसन को फूलने में टाइम लगता है। तो 10 मिनट हो गए हैं। उसके बाद क्या करना है कि एक लहसुन की गांठ जिसे मैंने बिल्कुल बारीक पीस लिया है, वो मिला दूँगी। इससे हमारे नाश्ते में टेस्ट भी अच्छा आ जाएगा और खुशबू भी अच्छी आ जाएगी। इसे भी अच्छी तरीके से मिला लेंगे। और उसके बाद इसमें मैं डालूँगी एक ख़ास चीज़। तो इसे अच्छे से मिलाने के बाद मैं इसमें दो चम्मच के आसपास सफ़ेद तिल डालूँगी। तिल भी हेल्दी होते हैं और ये हमारे नाश्ते को बहुत ज़्यादा टेस्टी बना देंगे। और उसके बाद एक चम्मच सरसों का तेल जिसे मैंने गरम करके इसमें डाल दिया है। इससे हमारा नाश्ता क्रंची बनेगा और टेस्ट भी अच्छा आ जाएगा। तो मैं इसे अच्छी तरीके से अब इसमें मिला लूँगी और बिल्कुल अच्छे तरीके से मिलाने के बाद अब अगर आप चाहें तो आपे में भी बना सकते हैं या फिर आपे में भी बना सकते हैं और नॉन स्टिक फ्राई पैन में भी बना सकते हैं। और जो हमने तिल डाले थे ना, उससे हमारा नाश्ता देखने में भी अच्छा हो जाएगा और टेस्ट भी अच्छा हो जाएगा। तो मैंने फ्राई पैन लिया है, इसमें तेल को गर्म कर दिया है। तेल ज़्यादा हाई पे नहीं रखना है, मीडियम फ्लेम ही रखनी है और इस नाश्ते को बना लेना है। तो आप चाहें तो गोलाकार बना सकते हैं या फिर मेरी तरह कोई भी शेप दे सकते हैं इस तरीके से। और आप चाहें तो डीप फ्राई भी कर सकते हैं और सेलो फ्राई भी कर सकते हैं। अगर कम तेल खाना पसंद करते हैं तो आप सेलो फ्राई कर लीजिए या फिर फ्राई पैन में सिर्फ़ दो बूंद डाल के भी इस नाश्ते को बना सकते हैं। ये नाश्ता हर तरीके से बहुत ज़्यादा अच्छा होता है और टेस्टी बनता है। इसे कभी भी चाय के साथ खाइए या फिर बच्चों के टिफ़िन में दीजिए, बच्चे खुश होकर खाएँगे। बनने में ज़्यादा समय भी नहीं लगता और झटपट जब भी कम समय हो जल्दी से इसको बनाकर आप तैयार कर सकते हैं और डिफरेंट टाइप का नाश्ता भी हो जाएगा। तो ये देखिए, इसे थोड़ी देर पकाने के बाद इसे पलट लेना है और फिर इसे थोड़ी देर के लिए और पकाना है। तो ये दोनों तरफ़ से अच्छी तरीके से सिक जाएगा। ये देखिए कितना अच्छा कलर आया है इसमें और ये खाने में भी बहुत ज़्यादा टेस्टी है, क्रंची बनकर तैयार हुआ है। इसे आप कभी भी बना सकते हैं जब आपके पास समय बिल्कुल भी नहीं हो और नाश्ता भूख लगी हो तो आप इसे झटपट बनाकर तैयार कर सकते हैं। ये झटपट नाश्ता बनकर तैयार हो जाता है। तो ये देखिए हमारा नाश्ता बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। अब मैं इसे एक प्लेट में निकाल लेती हूँ और देखिए कितना अच्छा लग रहा है। तो अगर आपको मेरी ये नाश्ते की रेसिपी पसंद आई हो तो आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरे वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, कमेंट कीजिए और अपना फीडबैक देते रहिए। और ये भी कमेंट करके बताइए कि आपको ये नाश्ते की रेसिपी कैसी लगी। ये नाश्ता बहुत ही कम समय में बनकर तैयार हो जाता है। जब आपके पास समय नहीं हो और मेहमान आ जाएँ तो इसे कभी भी आप बनाकर तैयार कर सकते हैं। खाने वाले भी खुश हो जाएँगे और आपका समय भी बच जाएगा और ये नाश्ता बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए कितना टेस्टी नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। ये ऊपर से क्रंची है, अंदर से सॉफ्ट है। ये देखिए बहुत अच्छा नाश्ता बनकर तैयार हुआ है। शरीर के लिए भी अच्छा होता है क्योंकि सारी चीज़ें इसमें हेल्दी डाली हुई हैं। तो ये नाश्ता आपको कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर ज़रूर बताइएगा। अपना फीडबैक देते रहिए। देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।